Hello guys, welcome to Gamedev Hindi. तो पिछले Video में मैंने आपको if else conditions के बारे में सिखाया था, तो इस Video में मैं आपको उससे related चैलेंजेस को देने वाला हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये चैलेंजेस आप पूरा करेंगे। तो सबसे पहले मैं स्क्रिप्ट फोल्डर में जाता हूँ और ये स्क्रिप्ट को ओपन कर लेता हूँ। तो मैंने पहले से यहाँ पे ये तीन चैलेंजेस लिखे हुए हैं जो कि आपको पूरे करने हैं। तो ये पहला चैलेंज ये है कि if you have fifty coins then you can buy a new weapons crate, otherwise you can't. यानी कि हमें इस चैलेंज में ऐसा कंडीशन बनाना है कि आपके पास 50 गेम कॉइन्स या उससे ज़्यादा होंगे तभी आप एक वेपन क्रेट को बाय कर सकते हैं, अदरवाइज आप बाय नहीं कर सकते। फिर ये दूसरा चैलेंज है कि if you press space key then you increasing score by ten points and also print if you got fifty points then you win. ठीक है, तो ये चैलेंज है। तो इस चैलेंज में हमें कहा गया है कि जब आप स्पेस की को दबाओगे तब आपका स्कोर 10 पॉइंट से बढ़ेगा। ठीक है, और हमें ये भी प्रिंट करना है कि जब आपके 50 पॉइंट्स हो जाएंगे तब आप जीत जाओगे। ठीक है, यानी कि हमें यू विन को प्रिंट करना है। और तीसरा चैलेंज ये है कि if you have key in your inventory then you can open the door, otherwise you can't. यानी कि हमारे पास की होगी तभी हम दरवाजे को ओपन कर सकते हैं। ठीक है, अदरवाइज हम नहीं कर सकते। तो ये तीन चैलेंजेस आपको पूरे करने हैं। तो Video को पॉज कर दीजिए और ये चैलेंजेस को ट्राई कीजिए आप। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने चैलेंजेस को पूरा कर लिया होगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो ये रहा उसका रिव्यू। तो पहला चैलेंज ये था कि जब आपके पास 50 कॉइन्स या उससे ज़्यादा होंगे तभी आप एक नया वेपन्स क्रेट बाय कर सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं कर सकते। तो मैं सबसे पहले वेरिएबल बनाऊंगा ये गेम कॉइन का। ठीक है, तो पब्लिक, तो गेम कॉइन क्या है, तो गेम कॉइन एक नंबर है, तो हमें क्या लिखेंगे, इंटीजर या फिर इंट। तो public int game coin equals 50। तो ये जो क्रेट का प्राइस है वो 50 है और हमें इसे किसी को भी चेंज नहीं करने देना है। तो हम गेम कॉइन को प्राइवेट लिखते हैं, तो प्राइवेट वेरिएबल को कोई ओपन नहीं कर पाएगा। फिर हम एक और वेरिएबल को बनाएंगे कि आपके पास कितने कॉइन्स है। ठीक है, तो इसे हम पब्लिक रखेंगे, पब्लिक इंट, इसे मैं नाम देता हूँ योर कॉइन्स, और इसे हम असाइन नहीं करेंगे क्योंकि हम इसे यूनिटी इंजन में असाइन करेंगे। तो मैं यहाँ सेमी कॉलन से कोड को एंड कर देता हूँ। फिर मैं स्टार्ट मेथड में आता हूँ और यहाँ लॉजिक को डिफाइन करता हूँ कि if your coins is greater than or equal to game coin then you can buy the weapons crate. तो मैं यहाँ लिखूँगा debug dot log the crate is yours. ठीक है, तो अब हम एल्स कंडीशन को बनाते हैं। एल्स, तो जब आपके पास 50 कॉइन्स नहीं होंगे तो मैं लिखूंगा you don't have enough coins. तो इस तरह हमारी कंडीशन पूरी हो चुकी है। तो मैं कंट्रोल एस की से सेव करता हूँ अपने कोड को और यूनिटी में जाता हूँ और कोड कंपाइल होने के बाद मैं इस if else को सिलेक्ट कर लेता हूँ और अपने कॉइन्स में लिख देता हूँ 100 कॉइन्स और कंट्रोल पी से प्ले करता हूँ। तो कंसोल विंडो में प्रिंट होके आया है द क्रेट इज़ योर्स, क्योंकि हमारे पास 50 से ज़्यादा कॉइन्स है, हमारे पास 100 कॉइन्स है। अब मैं योर कॉइन्स में 30 कर देता हूँ, यानी कि 30, और इसे क्लियर कर देता हूँ और फिर से प्ले करता हूँ। तो अब प्रिंट होके आ रहा है you don't have enough coins, क्योंकि हमारे पास 50 से कम कॉइन्स है, हमारे पास 30 कॉइन्स है। फिर हम ये दूसरे Challenge को ट्राई करते हैं। तो मैं इस कोड को डिलीट कर देता हूँ। तो दूसरे Challenge में हमें कहा गया है कि जब आप स्पेस की को दबाओगे तब आपका स्कोर 10 पॉइंट से इंक्रीज होगा। और हमें ये भी कहा गया है कि जब आपका स्कोर 50 पॉइंट्स हो जाए तो हमें प्रिंट करना है यू विन, ठीक है। तो मैं इसके लिए सबसे पहले बनाऊंगा अपने स्कोर वेरिएबल को। तो पब्लिक इंट स्कोर, फिर हम अपडेट मेथड में जाएंगे और वहाँ अपना लॉजिक बनाएंगे। तो if input dot get key down key code dot space, तो हमें ये लॉजिक अपडेट मेथड में इसलिए बनाना है क्योंकि हमारे जो इनपुट वाले जो सारे कोड्स है वो रियल टाइम में काम करते हैं। तो हमें यहाँ कंडीशन में लिखना है कि जब हम स्पेस की को दबाएंगे तब हमारा स्कोर 10 पॉइंट से इंक्रीज होगा। तो मैं यहाँ लिखता हूँ स्कोर इक्वल्स, तो हमारा ये स्कोर प्लस 10। तो यहाँ पे हम अपने ये जो स्कोर वेरिएबल को बनाया था उसमें 10 पॉइंट को ऐड करेंगे। तो जब भी आप स्पेस की को प्रेस करोगे तो आपके स्कोर में 10 पॉइंट ऐड हो जाएंगे। तो मैं अपने स्कोर को कंसोल विंडो में प्रिंट करूंगा। तो debug dot log score is plus score, जो कि हमारा वेरिएबल है, और कंट्रोल एस से सेव कर देता हूँ और यूनिटी में जाता हूँ।
और अपने इफ़ एल्स गेम ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ और प्ले करता हूँ। तो जैसे हम स्पेस की को प्रेस करेंगे तो अपना स्कोर है वो 10 पॉइंट से बढ़ रहा है। यहाँ भी आप देख सकते हैं स्कोर वेरिएबल में, और यहाँ कंसोल विंडो में भी प्रिंट हो रहा है। और हमें ये भी प्रिंट करना है and also print if you got 15 points then you win, यानी कि जब आपके 50 पॉइंट हो जाएंगे तो हमें प्रिंट करना है यू विन, ठीक है। तो मैं यहाँ लिखता हूँ इफ स्कोर इक्वल्स 50 तो हमें प्रिंट करना है debug dot log you win. तो हम अपने स्क्रिप्ट को सेव कर लेते हैं और फिर से प्ले करेंगे। तो जैसा ही हमारा स्कोर 50 पॉइंट होगा तो कंसोल विंडो में लिख के आएगा कि यू विन, ठीक है। तो मैं इन कोड्स को डिलीट कर देता हूँ और अपने तीसरे चैलेंज को पूरा करते हैं कि if you have key in your inventory then you can open the door, otherwise you can't. यानी कि जब आपकी इन्वेंटरी में की होगी तभी आप डोर को ओपन कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे। तो हमारे इस कंडीशन के लिए हम यूज़ करेंगे बूल वेरिएबल को। तो पब्लिक बूल की और स्टार्ट मेथड में लिखेंगे if key equals true then we can open the door, ठीक है। तो डीबग डॉट लॉग और यहाँ मैं लिखता हूँ डोर इज ओपनिंग। फिर हम एल्स को बनाएंगे तो debug dot log the door is locked. तो हमारी ये कंडीशन हो गई। तो जब ये की ट्रू होगा यानी कि हमारे पास की होगी तो प्रिंट होके आएगा कि डोर इज ओपनिंग। अगर की इक्विवेलेंट टू फॉल्स होगा यानी कि हमारे पास की नहीं होगी तो प्रिंट होके आएगा कि डोर इज लॉक्ड। तो फिर से हम यूनिटी में जाते हैं और कोड सेव होने के बाद आपको ये बूल वेरिएबल दिखेगा। तो मैं कंट्रोल पी से प्ले करता हूँ तो यहाँ कंसोल विंडो में प्रिंट हो रहा है कि द डोर इज लॉक्ड, क्योंकि हमारा ये जो कंडीशन है वो फॉल्स है। और आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ टिक मार्क नहीं है, यानी कि कंडीशन फॉल्स है। तो मैं फिर से ये प्ले बटन को दबाता हूँ तो हमारा गेम बंद हो जाएगा। और यहाँ बूल वेरिएबल को ट्रू कर देता हूँ और कंसोल विंडो में क्लियर कर देता हूँ और फिर से प्ले करता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं कि डोर इज ओपनिंग, क्योंकि हमारा ये कंडीशन है वो ट्रू हो गया है, इसलिए डोर इज ओपनिंग।
तो ये था हमारा if else condition का वर्क फ्लो और अगले Video में हम और डीप में जाएंगे और सीखेंगे एल्स if condition को कि वो कंडीशन हम कैसे यूज़ करते हैं। तो आज के Video में इतना ही। अगर Video पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल Gamedev Hindi को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching video.